नमस्कार, श्रीराम एकेडमी की ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत है। अभी जो टॉपिक है वो चल रहा है हमारा percentage, जिसमें मैंने आपको percentage के बारे में बताया था। परसेंट का जो जो बेसिक कॉन्सेप्ट है कि परसेंट कैसे निकालते हैं, परसेंट का मीनिंग है, वो मैंने आपको ऑलमोस्ट समझा दिया है। और अभी हम प्रैक्टिस कर रहे हैं क्वेश्चंस की। तो लास्ट टाइम हमने I think यहाँ पर ये अपनी क्लास छोड़ी थी, तो उसी से आगे बढ़ते हैं। मैंने आपको लास्ट टाइम ये वाला क्वेश्चन बता दिया था। इसके अलावा मैंने आपको एक और रूल बताया था कि जब तीन संख्याएं समान होती हैं, यानी कि जैसे मान लीजिए, ये हम लोग रिवीजन कर लेते हैं पिछली क्लास का। जब तीन संख्याएं समान होती हैं, जैसे मान लीजिए तीस परसेंट में तीस घटाने पर तीस शेष बचता है, तो उस केस में हमेशा दो सौ आंसर आएगा, चाहे कुछ भी हो जाए। इसके अलावा मैंने आपको ये वाला क्वेश्चन भी समझा दिया था। इसका एक और मेथड देखते हैं डिफरेंट तरीके का, यानी कि जिसको आप थोड़ा जल्दी कर सकते हैं। जैसे क्या लिखा हुआ है, उस संख्या का 40% क्या होगा जिसकी 200% 90 है। तो देखिए ये x है, ठीक है, और यहाँ पर कह रहा है कि 200% कितना है, 90 है, राइट। और यहाँ पर पूछा है कि 40% क्या होगा। देखिए एग्जाम में आपको पूरी लैंग्वेज जरूरत नहीं है, अगर आपको ये लाइन डायग्राम इस तरीके से आता है तो अभी आप जल्दी से जल्दी से सॉल्व कर सकते हैं। तो देखिए अगर ये बताइए मुझे, जैसे मान लीजिए 200% अगर 90 है तो 100% कितना हो जाएगा, 45 हो जाएगा। ओके, तो हम यहाँ हमें क्या करना है, हमें 45 का हमें 40% निकाल लीजिए, ठीक है। तो देखिए फाइव पाँच दूनी दस, पाँच नाम पैंतालीस, और ये हो गया, कट गया, ये नौ दूनी अठारह। तो ये हमारे पास फिर भी वही आंसर आया जो हमने उस तरीके से निकाला था। तो आप इस तरीके से भी निकाल सकते हैं, लेकिन मैं आपको दोनों तरीके इसलिए समझा रहा हूँ कि अगर आपको बाय चांस, तो देखिए क्या होता है कि एग्जामर जो है वो भी सिलेक्ट होकर गया है कहीं भी, तो उसे ही पता है कि किस क्वेश्चन में ट्रिक्स लग सकती है, किसमें short tricks यूज हो सकती है। तो वो ऐसे क्वेश्चन देगा ही नहीं जिसमें आप short tricks यूज कर पाओ। और जहां पर short tricks यूज हो रही है वहां पे आप यूज कीजिए, आपका क्वेश्चन जल्दी निकलेगा। लेकिन आपको जो मेथड है वो भी आना चाहिए और उसी में आपको परफेक्शन होनी चाहिए कि जिससे कि आप जल्दी से जल्दी क्वेश्चन कर सके। एक क्वेश्चन और देखते हैं हम लोग।
जैसे क्वेश्चन लिखिए 20, और जब मैं आपको पढ़ा रहा हूं तो कॉपी और पेन आपके हाथ में होना चाहिए। जैसे जैसे मैं लिखा रहा हूं क्वेश्चन उन्हें आपको नोट डाउन करना है और प्रैक्टिस करनी है। मैथ बिना प्रैक्टिस और बिना कॉपी पेन के होगी नहीं, ये आप याद रखिएगा। तो जब भी इससे पहले जो भी क्लास चली है सब में आपको पेन रखिए, नोट्स लिखते चलिए साथ में और क्वेश्चन करते चलिए। तो 20% का 30% किस भिन्न के बराबर होगा? अब देखिए यहाँ पर इसने पूछ लिया कि 20% का 30%, यानी कि 20/100 का, यानी कि इसका 30% किस भिन्न के बराबर होगा। इस तरीके से हमने सॉल्व कर लिया। तो जीरो से जीरो कट गया, यहाँ से ये क्या बचा, छः बटे सॉरी छः बटे सौ, इसे और हमने काट लिया तो कितना बचा आपके 50, ये भिन्न के बराबर होगा। तो एक और क्वेश्चन ले लेते हैं इसी टाइप का, जरा बताइए 40% का 50% किस भिन्न के बराबर होगा? फटाफट कीजिए। देखिए जरा 40% का 50% वही निकालना है हमें, चालीस बटे सौ इंटू पचास बटे सौ, यहाँ से ये कट गया, ये कट गया आपके पास, और देखो ये भी कट जाएगा, पाँच दो दस और ये चार पंजा एक बटे पाँच परसेंट के बराबर, यानी एक बटे एक बटे पाँच परसेंट भिन्न के बराबर होगा। और कुछ हम देखते हैं ऐसे ही, दो सही एक बटे आठ, इसको आप ले लीजिए सोलह सोलह, हाँ ठीक है, दो सही एक बटे आठ percentage का तीन सही एक बटे आठ किस भिन्न के बराबर होगा, निकालिए। तो सबसे पहले क्या करेंगे, इसको हम कन्वर्ट करेंगे सिंपल, आठ दूनी सोलह, सोलह और एक सत्रह बटे आठ परसेंट, और ये कितना हो गया आठ तीन चौबीस, चौबीस पच्चीस बटे आठ परसेंट। ओके, आप इसको सौ से कर लीजिए गुणा नीचे, इसको भी पच्चीस बटे सौ से कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पर आपके ये पच्चीस चौक सौ और कोई नंबर कटेगा नहीं, तो सत्रह सही, और ये आठ दूनी सोलह सौ इंटू, और इस ये अब यहाँ से सोलह चौक चौंसठ, इस तरीके से इस भिन्न के बराबर ये आंसर इसका होगा। तो आपको इस तरीके से क्वेश्चन करने आने चाहिए सारे। यहाँ पे और देखिए क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं हम लोग। मैं आपको मैक्सिमम क्वेश्चन करा रहा हूँ। एक क्वेश्चन और देखिए कि आठ सौ तिहत्तर रुपये का सोलह सही दो बटे तीन क्या होगा। चलिए करिए फटाफट इसको। देखिए अब मैं आपको फटाफट क्वेश्चन करा रहा हूं जिससे कि आपकी जो प्रैक्टिस बने। तो क्या करना है आपको, आठ सौ तिहत्तर, तो देखिए इसे क्या करेंगे, सोलह तीन अड़तालीस, अड़तालीस दो पचास, पचास बटे तीन और परसेंट कर रखा है यानी कि सौ से क्या कर दिया हमने, गुणा कर दिया। सॉल्व कर लीजिए। देखिए सात तीन दस, दस और आठ अठारह, यानी कि तीन से कट जाएगा ये आपके। इसे सॉल्व करेंगे पूरा आप इस तरीके से, तो ये बनता है दो सौ इक्यानवे बटे दो। कितना बनेगा, दो सौ इक्यानवे बटे दो। इसे सॉल्व कर लीजिए आप, तो एक सौ पैंतालीस पॉइंट पचास इसका ये हमारे पास इसका क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। और एक क्वेश्चन देखते हैं आपके लिए, लिखते चलिए क्वेश्चन को। किस जब किसी संख्या में, क्वेश्चन लिखिए, जब किसी संख्या का चालीस परसेंट बयालीस में जोड़ा जाता है जोड़ा जाता है तो वही संख्या प्राप्त होती है, तो वह संख्या बताइए, तो वह संख्या बताइए। अब देखिए यहां पर क्या है, अब देखो ये वाला क्वेश्चन थोड़ा सही भी क्वेश्चन है आपके हिसाब से। तो क्या करेंगे, पहले क्वेश्चन को बहुत ध्यान से पढ़िए कि किसी संख्या का 40% बयालीस में जोड़ा जाता है तो वही संख्या प्राप्त होती है। तो यानी कि मानो वो संख्या x है, उसका 40% यानी कि 40x बटे सौ, उसमें कितना जोड़ा है बयालीस, तो ये वही संख्या में प्राप्त हो रही है। तो सॉल्व किया इसको हमने, तो सॉल्व करेंगे तो देखो कितना हो जाएगा, ये हो गया चालीस एक्स, एलसीएम लिया, ये हो गया बयालीस सौ बटे सौ एक्स। तो यहाँ पे देखो कितना ये बन गया हमारे पास चालीस एक्स बयालीस सौ और ये हो गया सौ एक्स। यहाँ से इसको लेके गए, कितना बचा साठ बचा, साठ का इसमें भाग दिया हमने, देखो साठ एक्स बचा ये हमारे पास, साठ नीचे आ गया, कितना बचा बयालीस सौ बटे साठ, कट गया। देखो सात बार सात का बयालीस यानी कि वो संख्या कितनी हो गई, सत्तर हो गई। कितनी हो गई, सत्तर। अब देखो ये समझाने के लिए है, नहीं तो अब देखो मैं समझा तो अब आपको लग रहा होगा अच्छा टाइम लगा, टाइम नहीं लगा, यहाँ से ही आप डायरेक्ट कर सकते थे। कैसे करोगे, ये जैसे लिखा आपने, तो जैसे ये माने लिखा आपने सौ, इसको आप डायरेक्ट ये पूरा लिख के मैं आपको बता रहा हूँ, इसकी जरूरत ही नहीं है, आप यहीं से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो, सिर्फ अगर आपको प्रैक्टिस हो गई है तो। कैसे कि ऐसे हम लिया सौ, भाई सब सौ, इसमें मल्टीप्लाई किया, फिर इसमें माइनस करना और फटाफट आपकी इसकी देखो जो इजी कैलकुलेशन है ना उसे तो आप बहुत जल्दी कर लोगे। और क्वेश्चन देखते हैं हम लोग इसके बाद। ये देखिए, यदि किसी, यदि बीस किसी संख्या का पच्चीस परसेंट है, तो देखो इसको पहले हम लोग कोई संख्या है उसका बीस कितना है, पच्चीस परसेंट है, यानी पच्चीस परसेंट अगर है तो वो कितना है, बीस है। तो पूछ रहा है कि चालीस परसेंट कितना होगा। अब इसे आप देखो दो तरीके से कर सकते हो भाई। जब बीस कितना है, पच्चीस परसेंट है, तो सौ परसेंट कितना हो जाएगा, पच्चीस बीस चौक अस्सी। ओके, अब अस्सी का चालीस परसेंट निकाल दो आप, ये किया हमने, आठ चौक बत्तीस, ये आ गया हमारे पास इसका आंसर। ये देखो ये हो गई short tricks, मतलब माइंड में किया, क्या किया हमने, वापस समझो, हमने देखा कि भाई कोई संख्या है उसका पच्चीस परसेंट कितना है, बीस है, तो भाई पच्चीस परसेंट अगर बीस है तो सौ परसेंट कितना हो जाएगा, चार गुना कर दो, पच्चीस चौक सौ, यहाँ पे हमने चार से इसको गुणा कर दिया, इसको भी चार से कर दिया, तो कितना हो गया, ये अस्सी आ गया, अस्सी आ गया। अब अस्सी का हम निकालो चालीस परसेंट, कितने निकालो, अस्सी का हम निकाल देंगे चालीस परसेंट, हमारे पास बत्तीस आंसर आ गया। ये तो हो गया एक तरीका जो जिसे आप कर सकते हो। इसी को अगर हम कैसे करें, तरीके से करें, मतलब जो मेथड है आपका कि बीस की संख्या का माना वो संख्या क्या है हमारे पास, x है, इसका परसेंट, हाँ पच्चीस परसेंट कितना है, बीस है। सॉल्व किया, पच्चीस चौक सौ कितना हो गया, अस्सी हो गया, और उस अस्सी का हम निकाल दिया हमने सौ परसेंट, सॉरी चालीस परसेंट निकाल दिया, तो आठ चौक बत्तीस। एक तरीका ये हो गया माना करके, एक वो तरीका डायरेक्ट सिखा दिया मैंने आपको, वो हो गया। अब एक और इसका इसी टाइप का एक और क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। क्वेश्चन क्या है देखो बनाते हैं, तीस किसी संख्या का चालीस परसेंट है तो पचास परसेंट कितना होगा। ओके, तो वो ही निकाला हमने, चालीस एक्स बट्टे सौ बराबर तीस, ये काट दिया हमने, ये दो से कट गया, ये बचा पाँच, और ये इसको तीस बटे दो इंटू पाँच, ये पंद्रह, पंद्रह पाँच पिचहत्तर, ये हो गया। अब पिचहत्तर का पचास परसेंट, वैसे तो इसका हाफ कर दीजिए, समझ में आ जाएगा आपको, दो तीन छः, दो सौ सैंतीस पॉइंट पाँच, कितना हो गया सैंतीस पॉइंट पाँच। ये हो गया आपके सामने क्वेश्चन। क्या किया हमने, देखो अब थोड़ा फास्ट करना है आपको, क्या करना है देखो वापस समझ लो अगर नहीं आया किसी समझ में। तीस किसी संख्या कितना चालीस परसेंट था, तो हमने माना वो संख्या एक्स है, उसका हमने क्या किया चालीस परसेंट निकाल दिया इस तरीके से, और हमने ला दिया यहाँ पे तीस। ओके, इसे हमने सॉल्व किया आराम से, ये बचा पाँच। अब इसको हमने मल्टीप्लाई किया ना इस तरीके से करते हमने पहले भी सिखा रखा है आपको, ये हो गया, यहाँ पे किया। अब देखो पचम पच्चीस का पाँच और ये पाँच और दो, ये हो गया सात पचहत्तर। पंद्रह की अगर पहाड़ा आता है तो डायरेक्ट कर सकते हो पंद्रह पाँच पिचहत्तर, तो अभी सॉल्व कर लोगे। ये हो गया आप सामने, यानी पिचहत्तर आ गया, यानी कि वो संख्या क्या है पिचहत्तर है, और उस पिचहत्तर का हमने क्या निकाल दिया, हमने पचास परसेंट निकाल दिया, तो पिचहत्तर का हाफ कर दो सीधे सीधे, पिचहत्तर का हमने पहले सीखा हुआ है, तो पिचहत्तर का हाफ कर दिया तो कितना हो गया दो तीन छः, दो सौ चौदह, दो पाँच तो सैंतीस पॉइंट पाँच। अगर ये भिन्न में होता यानी सही बटे में होता तो सही बट्टे में कर देते, इसको छोड़ देते सही बटे में, तो भी इसे क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं हम लोग। और देखिए अब देखिए 450 आम में से 30% खराब है, तो कितने आम अच्छी स्थिति में है, ये क्वेश्चन है। देखो ये सारे क्वेश्चन है आपके एग्जाम जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी हैं इसमें शामिल, कुछ अदर्स क्वेश्चन भी हैं, प्रीवियस क्वेश्चन भी हैं, तो सारे क्वेश्चन ले रहे हैं जिससे कि आपकी प्रैक्टिस मैक्सिमम हो। तो देखिए क्या है कि भाई कितने आम अच्छी स्थिति में है, तो देखो यहाँ पर क्या है कि टोटल 100% होंगे, 100 में से 30% खराब है, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है 450 आम में से 30% खराब है, और आपसे पूछा है सही आम कितने होंगे, तो टोटल आम तो भाई 450 है, उसमें तीस परसेंट खराब हो गए हैं, सही आम कितने हुए, सत्तर परसेंट हुए। अगर हम इसका सत्तर परसेंट निकाल दें तो हमारे पास आंसर आ जाएगा कि नहीं आएगा? तो सात पंजो पैंतीस, सात चौको अट्ठाईस, अट्ठाईस और तीन, तीन सौ पंद्रह। देख लेते हैं आंसर, देखो आ गया तीन सौ पंद्रह। ये तो हो गया एक तरीका। क्या किया हमने यहाँ पर, हमने कहा कि भाई सौ परसेंट टोटल होता है, तीस परसेंट खराब है, सत्तर परसेंट बाकी रह गए, सत्तर परसेंट निकाले चार सौ पचास का आंसर आ गया। एक ये तरीका है। दूसरा तरीका कौन सा है वो देखो। दूसरा तरीका ये है कि भाई चार सौ पचास आम थे, इसका तीस परसेंट निकाल दिया हमने, तो कितना हो गया, तीन पंजे पंद्रह और तीन चौक बारह और एक तेरह, और इस चार सौ पचास में से एक तीन एक सौ पैंतीस को माइनस कर दिया तो पाँच और ये एक और ये तीन, तीन सौ पंद्रह, ये भी इसका आंसर आ गया। तो दो तरीके से कर सकते हो आप। वो तरीका फास्ट है, उसमें थोड़ी कैलकुलेशन मारनी करनी पड़ेगी, थोड़ा आपको कॉन्सेप्ट समझ में आना चाहिए जिससे कि आप जल्दी से जल्दी क्वेश्चन को कर सको। अब एक क्वेश्चन और लेते हैं, थोड़ा अच्छा क्वेश्चन लेते हैं। लिखिए जरा, कहाँ गया हमारा कर्सर। क्वेश्चन क्या है, मोहित के वेतन में, मोहित के वेतन में दस परसेंट कमी कर दी गई। ओके, इस कम किए गए वेतन में दस परसेंट की वृद्धि कर दी गई। कर देने पर, कर देने पर मोहित को कितने प्रतिशत लाभ अथवा हानि हुई? देखिए प्रतिशत मैंने आपको पहले ही, जब पहली क्लास स्टार्ट हुई थी तभी मैंने आपको कहा था कि भाई प्रतिशत लाभ हानि पार्टनरशिप यानी कि जो साझेदारी वाले क्वेश्चन हैं लाभ हानि के अंदर भी आएंगे, आगे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो यहाँ पर हमने एक क्वेश्चन ले लिया है लाभ हानि का, तो थोड़ा इसमें दिमाग लगाइए और फिर बताइए कैसे क्या करेंगे। जरा थोड़ा थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा फिर कर लोगे, लेकिन चलो एक बार थोड़ा सोचो जरा, दो मिनट दो मिनट टाइम देते हैं, करो।
अब देखो इसे कैसे करेंगे, इसको ऐसे समझो, क्या कह रहा है कि भाई मोहित के वेतन में दस परसेंट कमी कर दी गई, तो इसे आप मानो कि भैया पूरा वेतन कितना था, पूरा वेतन सौ रुपये है, मतलब सौ था, तो कितना हो गया, नब्बे हो गया, ठीक है, नब्बे परसेंट, एक और एक हो गया एक सौ दस परसेंट। एक में तो दस परसेंट कमी की गई और एक में नब्बे परसेंट दस परसेंट की इंक्रीज किया गया, कितना हो गया एक सौ। तो इसका क्या करेंगे सीधा सीधा कि सौ का नब्बे, अब क्या कह रहा था कि मोहित के वेतन दस परसेंट कमी कर दी गई, सौ रुपये वेतन था, दस रुपये यानी कि कितना हुआ नब्बे हो गया यहाँ पर हमारे पास, ठीक है, तो सौ का नब्बे और का एक सौ दस, वापस समझना, सौ का नब्बे और उसका एक सौ दस, पहले भी क्वेश्चन किए हैं इस तरीके से। तो ये देखिए इस तरीके से ये हमने काट दिया, ये कट गया, ये हो गया ये निन्यानवे। अब वो क्या कह रहा है कि कितना प्रतिशत लाभ या हानि हुई, तो टोटल सौ था, सौ में से निन्यानवे परसेंट घटा दिए तो कितना बचा, एक परसेंट बचा। वापस समझो, टोटल परसेंट कितना है भाई, सौ है, दस परसेंट कम हो गया तो कितना हो गया, नब्बे हो गया, यहाँ पे किया तो एक सौ दस हो गया, ओके, नब्बे परसेंट में, तो सौ का हमने नब्बे बटे सौ और एक सौ दस बटे सौ कर दिया, सॉल्व के कितना हो गया हमारे पास, निन्यानवे हो गया। अब आपसे पूछा है कितनी लाभ और हानि हुई, तो लाभ हानि हमने किया तो टोटल में से माइनस कर दिया, तो क्या हुआ, एक परसेंट की क्या हो गई, इसके हानि हो गई, क्या हो गई, एक परसेंट की उसको हानि हो गई। तो इस तरीके से अगर मान लो ये आता ये आता एक सौ एक परसेंट, तो एक परसेंट की उसे प्रॉफिट होता। सौ से कम आया यानी कि हानि, सौ से ऊपर आया यानी प्रॉफिट। ये क्वेश्चन अभी और भी कराएंगे आपको, बट अभी क्या एक क्वेश्चन ले लिया हमने जिससे कि आपको थोड़ा आप उसे रूबरू हो जाओ, वो जो क्वेश्चन है हमारे पहले वाले जो आने वाले हैं टाइम में, वो तो थोड़ा अभी हार्ड होगा, लेकिन चिंता मत करो, अगर नहीं समझ में आया आगे इसको लेंगे वापस। और देखते हैं हम लोग, एक विद्यालय में विद्यार्थियों में सत्तर परसेंट लड़के हैं तथा पाँच सौ चार लड़कियां हों तो लड़कों की संख्या बताइए। अब देखो वही काम करते हैं हम तो कि भाई टोटल कितने होंगे, सौ होंगे, सौ में से सत्तर परसेंट लड़के हैं और तीस परसेंट लड़कियां हो गई, जिनकी संख्या कितनी है, पाँच सौ चार, ठीक है।
तो लड़कों की संख्या बताइए। तो अगर ये मानो कि टोटल संख्या कितनी है हमारे पास, एक्स मान लेते हैं, अगर एक्स का तीन परसेंट निकाल देते हैं हम लोग तो कितना बनता है भाई, पाँच सौ चार बनेगा कि नहीं बनेगा? एक्स का तीस परसेंट निकालो तो पाँच सौ चार बनेगा। क्यों? तीस परसेंट लड़कियां हैं ना, और वो कितनी है, पाँच सौ चार है। ये हमने सॉल्व किया तो पाँच सौ चार इंटू दस और ये तीन, ये कट जाएगा पाँच चार नौ भजता के नियम से, तो तीन एकम तीन और तीन छः अठारह और तीन अंटो चौबीस, तो कितना हो गए सोलह सौ अस्सी हो गए। इसमें से अगर लड़कियां माइनस कर दें हम लोग तो हमारे पास जो आंसर है वो आ जाएगा छः ग्यारह सौ छिहत्तर, इसका आंसर आना चाहिए। ये देखो ग्यारह सौ छिहत्तर इसका आंसर आ गया। बहुत सिंपल था। क्या किया, सत्तर लड़के पाँच चार लड़कियां थी, तो लड़कों की संख्या आपने बताई। अब देखो जरा इसको और एक क्वेश्चन लिखते हैं इसी टाइप का। जैसे मानो कि किसी विद्यालय में साठ परसेंट लड़के हैं तथा आ, उसमें छह सौ लड़कियां हैं, तो लड़कों की संख्या बताइए। वही काम कीजिए कि भाई सौ है, सौ में साठ परसेंट तो लड़के हैं हमारे पास, जो बच्ची चालीस परसेंट वो क्या है हमारे पास लड़कियां हैं। तो मान लीजिए टोटल एक्स का चालीस परसेंट निकाल दीजिए, बराबर कितनी छः सौ। इसे हमने सॉल्व किया, छः सौ इंटू दस बटे चार, सौ कर देते हैं, दो से काट दिया, दो तीन छः तीन सौ, ये काट दिया हमने, तो हमारे पास आई पंद्रह सौ। पंद्रह सौ में से छः सौ माइनस कर दो, कितना बचा नौ सौ, यानी कि नौ सौ लड़के हैं। बहुत ईजी है क्वेश्चन। देखो आपको प्रैक्टिस अलग अलग क्वेश्चन करके करनी है, धीरे आप क्वेश्चन बनाने लग जाओगे खुद ही। और देखिए क्वेश्चन इसी का एक और लेते हैं। हाँ ऐसा देखिए, किसी स्कूल में कुल छात्र संख्या कितनी है, आ, इसको लिख लो आप, आठ सौ है।
जिसमें से तीस परसेंट लड़कियाँ हैं और चालीस परसेंट सॉरी सत्तर परसेंट लड़के हैं। तो अन्य संख्या बताइए। तो अब देखिए यहाँ से आप करेंगे आठ सौ का तीस परसेंट निकाल लो धीरे धीरे फटाफट। ये काट लिया हमने, ये बचा आठ तीन चौदह, दो सौ चालीस तो हो गए हमारे लड़कियाँ। सत्तर परसेंट निकाल दो तो ये देखो सत्तर परसेंट निकालेंगे तो कितना, आठ सौ छप्पन, पाँच सौ साठ, पाँच सौ साठ क्या हो गए हमारे पास लड़के हो गए। अच्छा यहाँ पे एक क्वेश्चन और देखो, किसी स्कूल में छात्र आठ सौ हैं और तीस परसेंट लड़कियां हैं और यहाँ पे मान लेते साठ परसेंट लड़के हैं, तो स्कूल में स्कूल के अन्य या फिर मान लो स्कूल के अध्यापकों की संख्या कितनी है, अध्यापकों जो स्टाफ है उसकी संख्या कितनी होगी। बहुत सिंपल है, इन दोनों को प्लस करते, यानी कि जैसे मान लीजिए इसको मैं साफ करता हूँ फिर बताता हूँ आपको क्वेश्चन क्या है, वापस समझो। मान लो आठ सौ संख्या है पूरे अलग सब कुछ मिला के, टीचर स्टूडेंट सबको मिला के आठ सौ है, जिसमें तीस परसेंट क्या है लड़कियां हैं, साठ परसेंट लड़के हैं। तो आपसे पूछा अध्यापकों की संख्या कितनी होगी, तो सिंपली आपको क्या करना है, इसका तीस परसेंट निकाल दीजिए तो दो सौ चालीस हो गया और आठ का अड़तालीस चार सौ अस्सी ये हो गया, और आठ सौ में से दोनों को माइनस कर दीजिए तो कितना हो गया, ये आठ चार बारह, चार दो छः एक सात, तो आठ सौ में से सात सौ बीस गए तो कितना बचा आपके पास अस्सी, कितना बचा अस्सी, यानी अस्सी अन्य अध्यापक और जो भी अदर स्टाफ है वो कितने हो जाएंगे, अस्सी हो जाएंगे। तो इस तरीके से क्वेश्चन भी आपके कई बार आ जाते हैं। और देखते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, देखिए यहाँ पे क्या है, एक परीक्षा में चालीस परसेंट छात्र अनुत्तीर्ण हुए यानी कि फेल हो गए, और अनुत्तीर्ण छात्रों की संख्या है दो सौ चालीस। देखो टोटल कितनी है, टोटल मान लो सौ में से चालीस परसेंट क्या हो गए, फेल हो गए, ओके, और उनकी संख्या कितनी है, 240 है। पास कितने हुए भाई, 60% पास हो गए। अब आपसे पूछ रहा है कि भाई परीक्षा में भाग लेने वाले छात्रों की संख्या कितनी होगी, यानी एक्स मान लिया, एक्स का हमने 40% निकाल दिया, उसको हमने 240 के बराबर रख दिया, ये सॉल्व किया हमने, चार छः चौबीस और ये कट गया इसका, इसको भी काट दिया 60 और ये हो गया 600। अच्छा, पास छात्र कितने हो गए, मतलब कितने बच्चे पास हुए, 240 में से माइनस कर दिया हमने 6 और ये यहाँ से गया 5, ठीक है, और 5 में से 2 गए तो 3 बजे, 360 क्या हो गया हमारे पास, पास हो गए। दो चेक करके देख लीजिएगा, दो सौ, अ, तीन सौ साठ प्लस दो सौ चालीस कितने हो गए, 600 आ रहे हैं आंसर, यानी कि हमारा आंसर सही है। तो इस तरीके से भी क्वेश्चन कर सकते हो। और देखते हैं हम लोग क्वेश्चन देखते हैं, और एक थोड़ा सा इजी क्वेश्चन लेते हैं। देखो percentage के अंदर आपको अभी सब कुछ आएगा यहाँ पर, तो याद रखिएगा थोड़ा। अरे देखिए ये समझो, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसके अभी हम short tricks भी लेंगे, चिंता मत करना, लेकिन short tricks भी है, बहुत ईजी है, उसको समझना जरा। क्या है क्वेश्चन, क्या है आपका, इस I think देखो क्वेश्चन हो गई, आ गई होगा, हम्म आ गई, देखो सामने। यहाँ पर आपको दो चीजें याद रखनी है। यदि ए का मान बी से आर परसेंट अधिक हो, देखो ये जो चीज है बहुत ध्यान से समझना, बहुत ये short tricks है। यदि ए का मान बी से आर अधिक हो, आर मतलब परसेंट हो गया, तो क्या निकालेंगे, तो बी का मान बताइए, बी का मान ए से कम है, ये कंडीशन मिलेगी आपको। यदि ए का मान बी से आर परसेंट अधिक है, बी का मान ए से कम है, तो R hundred plus R into सौ ये कर देना। ए का मान बी से आर परसेंट कम है तो बी का मान ए से अधिक है, देखो यहाँ पे अधिक है, यहाँ पे कम है, तब कम आएगा तो प्लस कर देंगे, अधिक आएगा तो माइनस कर देंगे। समझे आगे बात? जो आपकी percentage आएगी, जब कम आएगा तो क्या कर देंगे, प्लस करना है, और जब अधिक आ जाए तो क्या करना है, हमें माइनस करना है। तो जरा ऐसा एक क्वेश्चन देख लेते हैं जिससे समझ में आ जाएगा आपको। ये देखो क्या है, ए की आय बी से, ए की आय कहां गया, ए की आय बी से 25% कम है, ए की आय बी से ए की आय बी की आय से कितने प्रतिशत अधिक होगी? तो जैसे कि मैंने बताया कि अधिक हो तो क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। तो यानी कि 25 और अधिक पूछ रहा है तो यानी कि 100 माइनस पच्चीस इंटू सौ, कितने प्रतिशत अधिक होगी। इस तरीके से आपको ये फॉर्मूला याद रखना है। इसको हमने सॉल्व किया तो कितना परसेंट आएगा वो देख लेते हैं हम लोग। तो ये 25 है और यहाँ पर हमने 100 माइनस पचहत्तर हो गया, पच्चीस तीन पचहत्तर इंटू सौ, ये आ गया एक बट्टे तीन और ऊपर सौ आ गया, ठीक है। इसे सॉल्व किया हमने तो इसको देखो दो तरीके से कर सकते हो आप। कैसे, सौ में ये किया तो तीन तिया नौ और ये तीस, सॉरी फिर तीन तिया नौ, ये आ गया तो तैतीस सही एक बटे तीन आ गया आंसर। बहुत ही जी था। तो वापस समझो, जैसे ही ए की आय बी से अधिक निकालना, तो ये आपको शॉर्ट ट्रिक्स भी है, ये फटाफट निकलेगा, ये तो मैं आपको करके बता रहा हूँ, नहीं तो बहुत ईजी है ये। तो 25 बटे सौ माइनस पच्चीस कर दिया। अगर एक कम आता, कम वाला क्वेश्चन भी करेंगे, कम आता तो क्या कर देते, इसको प्लस कर देते। एक और क्वेश्चन देखो इसी के अंदर, हाँ, ए की ऊंचाई लिखो, ए की ऊंचाई 20 की ऊंचाई की 20% कम है। देखो लिखते चलो सारे क्वेश्चन। ए की ऊंचाई बी की ऊंचाई से 20% कम हो, बी की ऊंचाई ए की ऊंचाई से कितने प्रतिशत अधिक होगी? अधिक होगी, वापस समझे ना, अधिक होगी तो अधिक में वाले क्या करेंगे, माइनस कर देंगे। तो माइनस यानी कि बीस बटे अस्सी, सौ में से बीस माइनस किया कितना बचा हमारे पास, अस्सी बचा, इंटू सौ किया हमने, ये काट दिया, ये चार बार कट गया, इसे काट दिया, ये हो गया पच्चीस परसेंट। कितना हो गया, पच्चीस परसेंट कम हो गया। यानी कि आपके सामने ये जो फॉर्मूला है ना, ये वाला, ये सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है ये वाला, इसे आपको याद रखना है। रट्टा लगाओ, तरीका सिखा दिया आपको। जैसे ए का मान बी से आर अधिक है, पहले अधिक आएगा और फिर कम पूछेगा आपसे, ठीक है, तब क्या करना है आपको, प्लस करना है, पहले अधिक फिर कम। दूसरा तरीका क्या है कि ए का मान बी से आर परसेंट कम है, कम है और अधिक पूछेगा तो क्या करना है, माइनस करना है। तो आपको अंत वाली चीज याद रखो, कम पूछा है तो प्लस कर दो, अधिक पूछा है तो माइनस कर दो। ये दो चीजें आपको याद रखनी है, क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। आगे वाले वीडियो में और इसके क्वेश्चन करेंगे और देखेंगे कि कैसे कैसे आप क्वेश्चन कर सकते हो। आप प्रैक्टिस करा रहे हैं आपकी कंटिन्यू, और देखो मैं जो क्वेश्चन करा रहा हूँ वो करिए, उस टाइप के और क्वेश्चन कीजिए और घर जाके प्रैक्टिस कीजिए। यहाँ पर हम जितना करा रहे हैं वो तो करा ही देंगे आपको, लेकिन आपको भी प्रैक्टिस करनी है। तो चलिए आज की वीडियो में इतना ही हो गया, हम फिर बात करेंगे नेक्स्ट जो हमारा आएगा, नेक्स्ट जो क्लास लेंगे हम लोग उसमें।
तो उसमें आपको और क्वेश्चन कराएंगे इसी टाइप के। अभी यहाँ पे देखो इसके पाँच दस क्वेश्चन ऐसे कराने हैं अभी मेरे को, है ना, अभी और भी कराएंगे, अभी है हमारे पास काफ़ी क्वेश्चन बाकी हैं आपके जिन्हें आपको करना है। तो चलिए आज की क्लास यहीं ख़त्म करते हैं, नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं।